Security and Exchange Board of India का notification 7 मार्च 2020 को आया था और इसकी लास्ट डेट 31 जुलाई 2020 थी, परंतु कोरोना की वजह से इसकी लास्ट डेट को बढ़ा दिया गया है, रीशेड्यूल कर दिया गया है और अब इसकी लास्ट डेट है 31 अक्टूबर 2020, यानी कि आप इस form को अभी भी भर सकते हैं। तो Security and Exchange Board of India यानी कि SEBI ने रिक्रूटमेंट निकाला तो ऑफिसर ग्रेड ए का और अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए इसकी पोस्ट आई थी। General, legal, information technology, engineering, research and officially language stream, इस तरीके से छः अलग अलग कैटेगरी में इसकी पोस्ट का notification SEBI ने जारी किया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना रहेगा। ऑनलाइन अप्लाई करने की वेबसाइट है W W W dot SEBI S E B I dot G O V dot in. अब हम एज लिमिट की यदि बात करते हैं तो यहाँ पे 30 साल से ज़्यादा आपकी एज लिमिट नहीं होनी चाहिए, परंतु पर्सन विथ डिसेबिलिटी के अंदर S C, S C, S C और एस टी के लिए 15 साल का छूट है और ओबीसी कैटेगरी के लिए 13 साल की छूट है, जबकि जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 10 साल का रिलैक्सेशन की छूट है। अब यहाँ पे किस तरीके की पर्सन विद डिसेबिलिटी की पोस्ट notification में दी गई है तो उसकी कैटेगरी वाइज इस प्रकार है कि ब्लाइंडनेस और लो विज़न के लिए, deaf and hard of hearing के लिए और लोकोमोटर डिसेबिलिटी के अंदर। लोकोमोटर डिसेबिलिटी के अंदर सेरेब्रल पाल्सी, कुष्ठ रोग, बौनापन, एसिड अटैक विक्टिम्स और अविकसित कुछ पेशियों सहित लोकोमोटर विकलांगता के लिए यहाँ पे पोस्ट दी गई है। और autism and intellectual disability, specified learning disability और मेंटल इलनेस, तो इस तरीके से पर्सन विद डिसेबिलिटी के अंदर यहाँ पे इन इन कैटेगरी में पोस्ट दी गई है। अब एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो हमारे दिव्यांग साथियों के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन की जो फ़ीस है वो सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस है, जबकि अन्य साथियों के लिए एक हज़ार रुपये की फ़ीस है। अलग अलग स्ट्रीम में भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम दो स्ट्रीम्स में आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको अलग से form भरना रहेगा और अलग अलग उसका शुल्क पे करना रहेगा। यहाँ पर छः तरह की स्ट्रीम्स के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, जो कि इस प्रकार है: general, legal, information technology, engineering में सिविल और इलेक्ट्रिकल, रिसर्च और ऑफिशियली लैंग्वेज। इस तरीके से छः अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए इसकी वैकेंसी निकली है। अब हम बात करते हैं ब्लाइंड और लो विज़न के अंदर कितनी पोस्ट है। तो जनरल स्ट्रीम्स के अंदर एक पोस्ट है, लीगल के अंदर एक पोस्ट बैकलॉग की है और एक पोस्ट इस तर, इस तरीके से दो पोस्ट है और InformationTechnology के अंदर एक पोस्ट है, लेकिन वो एलवी की है, लो विज़न की है। तो इस तरीके से ब्लाइंड और लो विज़न के अंदर टोटल पोस्ट चार पोस्ट है।
अब हम बात करते हैं डी एंड एच एच यानी हार्ड ऑफ हियरिंग की। तो यहाँ पे जनरल स्ट्रीम्स के अंदर एक पोस्ट है, उसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग में सिविल और इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रिकल और रिसर्च, इन सब में भी एक एक पोस्ट है। और ऑफिशियली लैंग्वेज के अंदर एक पोस्ट है लेकिन वो एच एच की है। इस तरीके से डी एंड एच एच के अंदर टोटल पोस्ट छः है। अब हम दूसरी कैटेगरी की बात करते हैं, ऑस्टीम या intellectual disability, specified learning and disability और मेल्टन मेंटल इलनेस। तो यहाँ पे जनरल की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे एक पोस्ट बैकलॉग की है, बाकी दो पोस्ट है। तो इस तरीके से टोटल पोस्ट तीन है और वो भी सिर्फ जनरल स्ट्रीम्स के अंदर ही है। तो autism, intellectual disability, specified learning disability, mental illness के अंदर टोटल पोस्ट जो है वो तीन पोस्ट है। डी एन एच एच के अंदर छः पोस्ट है और ब्लाइंड एंड लो विजन के अंदर चार पोस्ट है। अब हम यहाँ डिटेल वाइज जानकारी शेयर कर रहे हैं आपके साथ। तो जनरल स्ट्रीम्स के अंदर अस्सी टोटल पोस्ट है, लेकिन हमारे जो blind and low vision category के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सिर्फ एक पोस्ट है और ऑस्टिम इंटेलेक्चुअल इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के अंदर तीन पोस्ट है। एजुकेशन की बात करते हैं तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी एनी डिसिप्लिन में, किसी भी सब्जेक्ट में, और बैचलर डिग्री या तो आपकी लॉ में भी हो सकती है, इंजीनियरिंग में भी हो सकती है या सी एस सी एस भी हो सकता है। LegalStream की बात करते हैं तो LegalStream में यदि हम बात करते हैं तो बैकलॉग के अंदर छः पोस्ट है और दूसरी जो पोस्ट है वो अट्ठाईस है, लेकिन हमारे ब्लाइंड कैटेगरी के अंदर बी एंड एल वी दोनों के अंदर एक एक पोस्ट है। और एजुकेशन की यदि बात करते हैं तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास लॉ की, वो भी किसी किसी भी रिकॉग्नाइज या इंस्टीट्यूट से हो सकती है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एक पोस्ट एल वी के लिए है और एक post D and H H के लिए है। और एजुकेशन की बात करते हैं तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग के अंदर या तो इलेक्ट्रिकल के अंदर या इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या आईटी में या कंप्यूटर साइंस में, या इसके अलावा मास्टर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन हो सकता है हो सकता है, या फिर बैचलर डिग्री होनी चाहिए any discipline with the post graduate qualification minimum और टू ईयर का आपके पास में होना चाहिए कंप्यूटर या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। अब हम आगे की बात करते हैं तो इंजीनियरिंग सिविल में आ, सिर्फ एक ही पोस्ट है, वो भी डी एंड एच एच में है। यहाँ पे ब्लाइंड कैटेगरी में कोई भी पोस्ट नहीं है। और एजुकेशन की बात करते हैं तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में, वो भी किसी भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से हो सकती है। अब इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रॉनिकल की बात करते हैं तो यहाँ पे एक पोस्ट दे रखी है, वो भी डी एन एच एच के लिए। रिसर्च की यदि बात करते हैं तो रिसर्च के अंदर एक post D and H H के लिए दे रखी है, यहाँ पे भी ब्लाइंड के लिए कोई पोस्ट नहीं है। मास्टर डिग्री होना चाहिए आपके पास इकोनॉमिक्स में, कॉमर्स में, बिजनेस में या एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस में, आ, इसके आपके पास इसकी डिग्री होनी चाहिए। ऑफिशियली लैंग्वेज की बात करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ एक पोस्ट एच एच के लिए दे रखी है, यहाँ पे भी ब्लाइंड के लिए कोई पोस्ट नहीं है।
मास्टर डिग्री आपके पास हिंदी के साथ English as well as subject के साथ बैचलर डिग्री होनी चाहिए और मास्टर डिग्री आपके पास संस्कृत, इंग्लिश, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स या हिंदी के साथ में इस, आपके पास इसकी डिग्री होनी चाहिए। तो इस तरीके से छः स्ट्रीम्स में अलग अलग वैकेंसी दे रखी थी। अब यहाँ पे आप किसी भी दो स्ट्रीम्स में जो है वो form भर सकते हैं और उसके लिए आपको अलग अलग उसका पे आउट करना पड़ेगा। अब हम गाइडलाइंस बात कर गाइडलाइन की बात करते हैं डिसेबिलिटी के लिए जो स्क्राइब रहेगा उसके लिए। तो आपको खुद को अपनी कॉस्ट पे स्क्राइब करना रहेगा। आपका स्क्राइब जो है वो ऐसा स्ट्रीम से होना चाहिए कि आप जिस स्ट्रीम में एग्ज़ाम दे रहे हैं वो उस स्ट्रीम से डिफरेंट हो, साथ ही साथ वो भी सीवी का एग्ज़ाम नहीं दे रहा हो। और जैसे कि ट्वेंटी मिनट्स का जो कंपनसेशन टाइम मिलता है वो भी मिलेगा। अब प्री एग्ज़ाम एग्ज़ाम ट्रेनिंग जो होती है जो कंडक्ट कराती जैसे बैंक के, वैसे ही SEBI भी प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग जो है वो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए कंडक्ट कराती है। तो ये जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगी और इसका जो सेंटर है वो मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और दिल्ली में ही रहेगा। जब आप form फिल करेंगे तो वहाँ पे एक कॉलम आएगा, उस कॉलम में यदि आप फिल करते हैं कि आपको प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग जो है लेनी है, आपको उसमें अपियर होना है, आप यदि उस पर यस करते हैं तो ही जो है आप इस एग्ज़ाम मतलब इस ट्रेनिंग में आप अटेंड कर सकते हैं। इसका जो ट्रेनिंग का कम्युनिकेशन है वो आपके मेल पे आएगा, उसका मैसेज जो है वो मेल पे आएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए कैसे अप्लाई करना रहेगा, how to apply. तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना रहेगा। ऑनलाइन अप्लाई करने की वेबसाइट है W W dot C V S E B I dot G O V dot in. आपको एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना रहेगा, उसके बाद में उसका पेमेंट करना रहेगा और साथ में फ़ोटो भी अपलोड करने रहेंगे। फ़ोटो जो आप अपलोड करेंगे वो लेटेस्ट होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका फ़ोटो क्लियर नहीं हो या एक कान की फ़ोटो आ रही है, दो, दोनों कानों के साथ की फ़ोटो फ़ोटो जो है वो आनी चाहिए। और फ़ोटो की जो साइज़ है वो बीस के बी से लेके पचास के बी तक की होनी चाहिए। साथ ही साथ सिग्नेचर भी अपलोड करना रहेंगे। सिग्नेचर जो है वो वाइट पेपर के ऊपर ब्लैक इंक से होना चाहिए। उसकी साइज़ जो है वो दस के बी से लेके बीस के बी तक की होनी चाहिए और सिग्नेचर कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए। वैसे भी सिग्नेचर कभी भी कैपिटल लेटर में नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ आपको लेफ्ट थंब का इंप्रेशन के साथ में एड एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन जो कि notification के साथ में रहता है, वो आपको फिल करके वो भी अपलोड करना रहेगा। तो इस तरीके से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना रहेगा। इसकी एग्ज़ाम जो है वो दो फेसेस में होगी, प्री और मेंस। प्री एग्ज़ाम जो होगी उसके जो सेंटर्स है वो अधिकतर स्टेट में अलग तीन तीन चार चार सिटीज़ दे रखी है, लेकिन मेंस की जो सेंटर है वो थोड़े कम है। तो जब भी आप ऑनलाइन अप्लाई करें तो एक बार notification को ज़रूर विज़िट कर ले कि कौन कौन से सेंटर जो है वो मेंस में है और प्री में है, ताकि आपको जाने में कन्वीनियंट रहेगा। और इसी तरह ये notification यहाँ पे SEBI ने दिया है। आप चाहे तो इस notification की लिंक और इसकी ऑनलाइन अप्लाई करने की जो लिंक है वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें और हमारे चैनल को लाइक करें। इसी प्रकार ब्लाइंड बैंकर्स की टीम आपके लिए नए नए वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करेगी। धन्यवाद।